प्रभू में आपका भाई राहु जोन दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कौन पर्थम और अंतिम हैं कौन अलफा और उमेगा है कौन आधी और अंत है इसके बारे में आज हम जाने पुराना नियम बाईवल में क्या कहता है और नया नियम बाईवल में क्या कहता है इसके बारे में आज हम जानेंगे कि पर्थम कौन है उधर पुराना नियम में यहोबा परमिश्व करते हैं कि मैं पर्थम हूं मैं अंत हूं नया नियम में येश तो आये अब हम अस्टार्ट करते हैं, हम पढ़ते हैं या साया नभी की पुस्तक अध्या 41 बचन 4 में, जहां पर हमें यह मिलता है, यहां पर पुराने नियम में यहोबा परमेश्वर कहते हैं कि किसने यह काम किया और आदि से पिडियों को बुलाता आया है, मैं यहोबा जो सबसे पहला और अंत के शमय में रहूंगा, मैं वही हूँ, तो हम यहां पर देख रहे हैं या साया नभी की पुस्तक अध्या 41 के 4 में, कि यहोबा जो परमेश्वर है, वो कहते हैं कि किसने यह काम किया है, आदि से पिडियों से मैं ही बुलाता आया हूँ, मैं यहोबा हू जो सबसे पहला और अंत के शमय में रहूंगा, मैं वही हूँ, तो पुराना नियम में यहोबा कहते हैं, मैं पहला और अंत हूँ, और आये अब हम देखते हैं, नए नियम की पुस्तक में, परकासित वाक अध्या 1.17 में, तो यहां पर हम देखते हैं, यहां यहुनना देखा, तो उसके पैरों पर मुर्दा सा गिर पड़ा, उसने मुझ पर अपना दायना हाथ रखकर कहा, मत डर, मैं पर्थम और अंतीम और जीबता हूँ, तो अब हम यहां पर क्या देख रहे हैं, कि पुराने नियम में यहोबा कहते हैं, मैं सबसे पहला हूँ, और आंत के समय में मैं ही रहूँगा, क्योंकि मैं वही हूँ, लेकिन जब हम नया नियम में पढ़ते हैं, परकासित वाकर एक के सद्रा में, तो यहां पर येशु मसी कर रहे हैं, कि मैं पर्थम हूँ, मैं अंतीम हूँ, और मैं जीबता हूँ, तो दोनों में क्या अंदर है, यहोबा और येशु मसी दोनों एक है, और येशु मसी ही खुदा है, इसलिए यहोबा परमेश्वर काते हैं, मैं पाला और मैं अंत हूँ, यहां पर परकासित वाकर एक के सद्रा में येशु मसी काते हैं, मत डर, मैं अंतीम और जीबता हूँ, मैं पर्थम हूँ, तो इससे साबित होता है कि ये शूही यहोवा है और ये शूही परमेश्वर है अब हम फिर देखेंगे एक बचन यासाया नभी की अध्याइद 43 बचन 10 से 11 तक में तो यहाँ पर हम देखते हैं यहाँ पर लिखा है यहोवा की बानी है तुम मेरी साक्षी हो मेरे दास हो जिन्हें मैंने इसलिए चुना है कि समझकर मेरी प्रतीती करो और या जान लो कि मैं वही हूँ मुझसे पहले कोई परमेश्वर नहीं हुआ और ना मेरे बाद कोई होगा मैं ही यहोवा हूँ और मुझे छोड़ कोई उधार करता नहीं तो कुरान नया में हम देख रह हैं कि मुझसे पहले कोई परमेश्वर नहीं हुआ और ना मेरे कोई बाद होगा मैं ही यहोवा हूँ मुझे छोड़ और कोई उधार करता नहीं लेकिन हम नए नियम में जानते हैं कि हमारा उधार करता कौन है यहाँ पूरान नियम में यहोवा परमेश्वर बोल रहे हैं म मैं ही यहोबा हूँ मुझे छोड़ कोई उधार करता नहीं लेकिन हम सब लोग जानते हैं कि हमारा एक मात उधार करता कौन है येशु मसी तो आईए हम देखते हैं परकाशित वाक्य की पुस्तक अध्याए 22 के 12 से 13 बचन में यहां पर लिखा है कि देख मैं सिग्र आने वाल हूँ तो अब यहां पर हम क्या देख रहे हैं यहां परकाशित वाक्य के 22 के 12 तेरा में बाइविल में बता रही है जहां येशु मसी करते हैं और देख मैं शिग्र आने वाला हूँ तो हम सभी लोग जानते हैं कि आने वाला कौन है येशु मसी और वो क्या कर रहे हैं कि मै अलफा और ओमेगा आदी और अन्थ हूँ तो अभी हमने देखा या सया की पुस्तक अध्याई 43 बचन 10 से 11 में पुराना नियम वहाँ पर काते हैं यहोबा मैं ही यहोबा हूँ मुझे छोड़ और कोई परमेश्वर है ही नहीं ना यहीं मेरे कोई पहले था और ना यहीं मेरे कोई बाद होगा क्योंकि मैं ही यहोबा हूँ लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं पर काशित वाग के 22 के 12 से 13 में तो यहाँ येश्व मसे करते हैं मैं ही अलफा और मैं ही ओमेगा मैं ही आदी और मैं ही अन्थू तो इससे सावित होता है कि येशु और येहोवा दोनों एक हैं क्योंकि येशु और परमेश्वर्ट एक हैं और येशु ही खुदा है आगे हम देखते हैं एक बचन और मेरे पास है यासाया नभी की पुस्तक अध्या 44 बचन 6 में पुरान नियम में देखते हैं तो यहाँ पर हमें बाविल बता रही यहोवा जो इसराइल का राजा है अर्थार्थ सेनाओ का यहोवा जो उसका छुड़ाने वाला है वह यहो कहता है मैं सबसे पहला हूँ और मैं ही अंत रहूंगा मुझे छोड़ और कोई परमेशवर है नहीं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहोवा जो इसराइल का राजा है यहोवा ही राजा है और यहां पर लिवायल बता रहे है शेनाओं का यहोबा जो उसका छुड़ाने वाला है वही यहोबा काता है मैं सबसे पहला हूँ और मैं ही अंत रहूंगा मुझे छोड़ और कोई परमेशवर ही ही नहीं तो पुराना नयम में यहोबा ही परमेश्वर है उच्छे छोड़ और कोई परमेश्वर नहीं है लेकिन जब हम पढ़ते हैं रिवलेशन और परकाश्चित वाग के अध्या एक बचन आठ में तो यहाँ पर हमें देखते हैं कि यहाँ बचन में बता रहे हैं वाइबल में कि परभू परमेश्वर जो है और जो था और जो आने वाला है जो सर्वशक्तिमान है यह कहता है मैं ही अलफा और ओमेगा हूँ तो हमें समझना है कि पर्भू परमेश्वर जो है कौन था पहले यहोवा और अभी भी कौन है यहोवा और आने वाला कौन है येशु मसी तो कहने का मतलब क्या है कि यहोवा जो है और जो था और जो आने वाला येशु मसी है तो येशु मसी ही यहोवा है और येशु मसी ही कर हैं कि मही अलफा और ओमेगा हूं तो यहां पर भी शावित होता है कि येशू मसी वही परमेश्वर हैं और वही यहोवा हैं क्योंकि यहां पर बाविल बता रहे हैं कि देख मैं जो आने वाला है जो है जो था और जो आने वाला है तो आने वाला कौन है हम सरी जानते हैं कि आने वाला कौन है येशु मसी तो येशु मसी ही अलफा और ओमेगा है इससे साबिस होता है कि येशु ही यहोवा है येशु ही परमेश्वर है पुराने नियम में येशु मसी आदी और अंथे पर नए नियम में क्योंकि यहुनर्च येशु समाचार में हम देखते हैं तो वहाँ पर येशु मसी करते हैं कि पूरा धर्म सास्त्र मेरे बारे में गवाही देता है यह पूरा धर्म सास्त्र येशु मसी के बारे में गवाही देता है इसलिए कि असल में यहोबा ही येशु मसी है और येशु मसीही यहोबा है और येशु ही एक परमेश्वर है और उसे छोड़ और कोई उद्धार करता प्रभूर नहीं है तो हम जानते हैं और हम इस वीडियो के दौरा सिखें कि पाहला और अंतिम आदी और अंत अलफा और ओमेगा सब येशु मसीह है क्योंकि येशु मसीही परमेश्वर है परमेश्वर आपको आसिश दे और इस वीडियो के दौरा आप जो कुछ सिखें एक दुसरे के साथ बाटिए और अब आप हमारे यूट्व चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये प्लीज आप हमारे यूट्व चैनल को सब्सक्राइब